उनके बेटे की गिरफ्तारी की मांग कर रहा है। उत्तर प्रदेश के कानून मंत्री हमारे साथ मौजूद हैं। सर, विपक्ष जो है वो लगातार इस्तीफे की मांग कर रहा है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति भी वहाँ ठीक नहीं है, ऐसे आरोप लगाए जा रहे हैं। किस तरीके की कार्रवाई होगी और अब तक पूछताछ या गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई?
Lakhimpur में स्थिति पूरी तरह से लॉ एंड ऑर्डर की मेंटेन की जा रही है। वहाँ धारा 144 लागू है। हमारी सरकार किसी भी स्थिति में कानून का राज स्थापित करने के लिए प्रतिबद्ध है। जो उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। कानून की नज़र में कोई छोटा बड़ा नहीं है। जांच के बाद जो भी स्पष्ट होगा उस पर हम लोग आगे बढ़ेंगे। क्योंकि मामला अभी माननीय सर्वोच्च न्यायालय में आ गया है, तो जो भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय निर्णय करेगा, जो भी आदेश देगा, उसका हम अनुपालन करेंगे।
ब्रजेश जी, लेकिन विपक्ष ये कह रहा है कि आपने अपोजिशन को Lakhimpur जाने से रोका, लेकिन जिसके ऊपर आरोप है, 302 का मुकदमा दर्ज है, वो अभी तक पूछताछ के लिए भी नहीं आया, उसकी गिरफ्तारी भी नहीं। आखिर गिरफ्तारी कब होगी?
हम आपसे पूछते हैं, जहाँ पर भीड़ रैम्पेज पे है, उपद्रव हो रहा है, वहाँ धारा 144 लग गई है। ये सब विधि सम्मत है, ये कानून में उल्लिखित है। और किसी भी स्थिति में वहाँ पर जमावड़ा न हो, लोग अधिक न जाएं, लोग उत्तेजित बातें न करें, जिससे दोबारा कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न हो। हमारी सरकार ने धारा 144 लगाया है। और अब आप देख रहे होंगे कि कुछ कुछ लोगों को सीमित संख्या में हम जाने की इजाज़त भी दे रहे हैं। लेकिन हमारा विपक्ष से केवल रिक्वेस्ट ये है कि इसे राजनीतिक पर्यटन ना बनाएं और सब लोग किसी बड़े मामले पर संवेदनशील रहें। हमारी सरकार पूरी तरह से निष्पक्ष जांच कराकर कड़ी कार्रवाई करेगी।
सर, एक आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँ, अगर ये इस्टेब्लिश होता है, जैसा कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री कह रहे हैं कि उनका बेटा घटनास्थल पे नहीं था, अगर ये इस्टेब्लिश होता है कि वो वहां पाए गए घटना के वक्त, तो क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, उनकी गिरफ्तारी होगी?
दरअसल हम किसी ऐसे सवाल का जवाब देने में सक्षम नहीं है जो अभी मान लेने पर है कि ऐसा अगर होता या अगर न होता। हमारी सरकार इस बात के लिए प्रतिबद्ध है कि जो भी जांच में निष्पक्ष ढंग से आएगा, हम कानून के तहत उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
तो चलिए, Brijesh Pathak जी हैं जिनका ये कहना है कि कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी, जो भी इस मामले में दोषी होगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट पंकज के साथ रविकांत राय, टाइम्स नाउ, नवभारत।